सभी आदरणीय साथियों, आज पूरा दिन हम लोगों ने भविष्य में हम किस दिशा में जाना चाहते हैं, कैसे जाना चाहते हैं, हमारे प्रायोरिटी सेक्टर कैसे हो, NITI Aayog की तरफ से एक डॉक्यूमेंट जो तैयार किया गया है उस पर हमने विस्तार से चर्चा की, सकारात्मक चर्चा की और कुछ मौलिक सुझाव भी मिले। मैं आप सबको एक विश्वास दिलाना चाहता हूं कि ये जो डॉक्यूमेंट सर्कुलेट किया गया है ये एक ड्राफ्ट डॉक्यूमेंट है। आज आपकी जो लिखित भाषण आए हैं वो और आपने मौखिक रूप से जो कहा गया है वो, और जाने के बाद भी कुछ अगर भेजना चाहें तो वो, इन सबको गंभीरता से लिया जाएगा। जो भी उत्तम बातें हैं उसको उसमें आमेज करने का प्रयास किया जाएगा और तब जाकर के ये फ्रेमवर्क डॉक्यूमेंट को फाइनल रूप दिया जाएगा। एक प्रकार से ये शुरुआत है। जितना हो सके उतना जल्दी हम इस पर विचार करें, अपने एक छोटी टीम बनाएं जो इस दिशा में कैसे मदद कर सकते हैं। लेकिन ये बात सही है कि हमें अब तक जिस जैसे सोचा है, जैसे चले हैं, आने वाला समय उसके लिए तैयार नहीं है। हमने हर प्रकार से अपने आप को बदलना पड़ेगा, अपनी सरकारों को बदलना पड़ेगा, अपनी प्रायोरिटीज को बदलना पड़ेगा, तब जाकर के इन एस्पिरेशंस को हम पूरा कर सकते हैं। अनुभव करते हैं कि संसाधनों की विपुलता हो, लेकिन अगर गुड Governance पर बल न हो तो संसाधनों से समृद्धि का मार्ग अचीव नहीं होता है। बहुत आवश्यक है कि हम गंभीरता से गुड Governance पर बल दें, वैश्विक संदर्भ में भी अगर दुनिया हमारे यहाँ आना चाहेगी तो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की क्या स्थिति है, हमारे निर्णय कैसे तेज गति से चलते हैं, कितने ट्रांसपेरेंट हैं, हमारी पूरी व्यवस्था कितनी अकाउंटेबल है, इन सारी बातों पर डिपेंड करता है। और इसलिए मेरा आप सबसे अनुरोध है कि हम पैसे होंगे तो प्रगति होगी, संसाधन होंगे तो प्रगति होगी, इन सबसे भी आगे निकला है अगर गुड Governance होगा तो रिसोर्सेज का ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन होता है, समय का सर्वाधिक प्रोडक्टिव यूज होता है, मैन और मशीन का और मनी का Vikas के लिए परफेक्ट यूटिलाइजेशन हो सकता है। और इसलिए उस पर हम जितना बल देंगे, बड़ा विश्वास है उसका लाभ होगा। आज यहाँ मुख्यमंत्रियों के लिए जो विचार आए हैं, अपने आप में इन सारे विचारों का बड़ा महत्व है। जैसे रीजनल इम्बैलेंस की बात हुई, ये बात बिल्कुल साफ है कि देश का कोई भूभाग पीछे हो और हम सोचे कि देश आगे निकल जाएगा तो संभव नहीं होने वाला है। रीजनल इम्बैलेंस को हम सब ने मिलकर के उस स्थिति को सुधारना ही होगा। उसी प्रकार से अपने अपने राज्यों में भी रीजनल इम्बैलेंस होता है। अपने यहाँ भी दस जिले बहुत अच्छी स्थिति में होंगे तो दो जिले और बहुत बुरी स्थिति में होंगे। दस अच्छे जिले होंगे उसमें भी एक ब्लॉक ऐसा होगा जो शायद और बुरा होगा। हमारे यहाँ भी उतना ही माइक्रो लेवल पे ये रीजनल इम्बैलेंस को दूर करने के लिए प्रयास होना चाहिए, उसको स्पेशल अटेंशन देना चाहिए। और देश में भी एक समृद्ध राज्य एक गरीब राज्य के साथ मिलकर के भी उनकी मदद कर सकता है, ऐसी कोई न कोई योजना हम भविष्य में सोच सकते हैं, क्योंकि देश को आगे ले जाना ये हम सबकी सामूहिक जिम्मेवारी है। जम्मू कश्मीर मुख्यमंत्री जी ने आप सबको निमंत्रण दिया है, मैं भी आग्रह करूंगा कि जाना चाहिए, श्रीनगर जाना चाहिए। दो दिन पाँच दिन अपने छोटे मोटे कार्यक्रमों की रचना वहाँ कर सकते हैं, जितना ज़्यादा आना जाना बनेगा। और एक विषय जो राजनाथ जी ने बहुत आग्रह से रखा है और महबूबा जी ने बहुत ही उसको मृदुता के साथ हमारे सामने रखा है, हमारे जिन जिन राज्यों में कश्मीर के बच्चे पढ़ रहे हैं या काम कर रहे हैं, सरकार में एक सेल होना चाहिए उन सबसे संपर्क बनाने का।
और उनसे कभी न कभी मिलने का मुख्यमंत्री स्तर पर कोई कार्यक्रम करना चाहिए। ये हमारे लिए बहुत आवश्यक है। और जैसा महबूबा जी ने कहा कि वे स्वयं अपने आप में एक एम्बेसडर बन जाएंगे, सुरक्षित होंगे तो भी जब वो वहाँ रहते हैं तो अब मैं जब देखता हूँ कि श्रीनगर में बहुत ही अच्छे टेम्परेचर में रहने वाले बच्चे कोटा में कोचिंग क्लास के लिए रहते होंगे जहाँ 45 डिग्री टेम्परेचर होगा, कैसे गुजारा करते होंगे। लेकिन कोई जाके मिले उनको, जरा हालचाल पूछे, तो इसका एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट होता है। और मैं महबूबा जी के सुझाव को ऊपर बल देता हूँ, आपसे आग्रह करता हूँ, आप अपने राज्य में एक कोई न कोई व्यक्ति को निर्धारित कीजिए, उसे पता होना चाहिए कि कश्मीर के कौन बच्चे या कोई व्यक्ति, कोई परिवार रहते हैं, क्या स्थिति में है, उनसे कभी मेल मिलाप का कार्यक्रम और हमारे स्थानीय कार्यक्रमों में उनको बुलाने की परंपरा, और धीरे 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 मैकेनिज्म को विस्तार किया जा सकता है, डिस्ट्रिक्ट लेवल तक ले जाया जा सकता है, वहाँ के लोग आपस में मिलने जुलना रखें तो अपने आप में एक स्थिति बहुत ही उपकारक होगी। और आप अपने स्थान पर बैठे बैठे भी कश्मीर की बहुत बड़ी मदद करोगे, जो अल्टीमेटली देश की मदद है। उस काम को हमने करना चाहिए। जीएसटी के लिए जितना जल्दी विधानसभा के सत्र हम बुला करके इस प्रक्रिया को पूरा कर सकते हैं, कर लेना चाहिए। सभी राजनीतिक दलों ने, सभी सरकारों ने इसको सर्वसम्मति से पारित किया है, इसलिए एक टेक्निकली व्यवस्था पूरी करनी है। एक दिन का सत्र होगा तो भी सुबह से शाम तक में इस काम को पूरा कर लिया जाएगा। तो मेरा आग्रह है कि इसमें विलंब न किया जाए, इसको पूरा करें। मैंने प्रारंभ में आपके सामने ये जेम का विषय रखा था, बाद में महाराष्ट्र के सीएम ने उनके अपने अनुभव से उसको सराहा। मेरा सचमुच में आपसे आग्रह है, इसमें इस किताब में एक ग्राफ भी दिया गया है कि कितने पैसे बच रहे हैं। हम जो चीज़ें खरीदते हैं और इस व्यवस्था से खरीदते हैं तो कितने रुपये बचते हैं, आप इसको देख सकते हैं और इसका फ़ायदा हमने उठाना चाहिए। आप इसको आपके किसी अफसर को काम में लगाइए और तत्काल सभी डिपार्टमेंट को और आपके यहाँ सभी सप्लायर्स को इसके साथ जोड़ देना चाहिए। एक कंपटीशन पैदा होती है और एक बहुत क्वालिटी गुड्स के लिए सुविधा बनती है और इसके लिए हमने सोचना चाहिए। एक कार्यक्रम जिसको सरदार पटेल जयंती से प्रारंभ किया गया है, Ek-Bharat Shresth Bharat। विविधताओं से भरा देश है।
हमारा निरंतर प्रयास होना चाहिए एकता को बढ़ाने वाली चीजों को बल कैसे मिले, इन विविधताओं को के साथ अपनापन कैसे बने। कभी तो क्या होता है, हम एक ही देश में रहने के बाद भी हमें अज्ञान होता है अपने ही देश के विषय में, और इसलिए राज्यों से कहा गया एक राज्य दूसरे राज्य के साथ एमओयू करे, पैर बनाए। अब जैसे तमिलनाडु, तमिल भाषा इतनी समृद्ध भाषा है, मैं सच बताता हूं, भारत के रिचनेस को ताकत देने वाली तमिल भाषा है, लेकिन हमारा कोई परिचय ही नहीं है। क्यों ना हमारा कोई राज्य एक साल के लिए तमिल का साथ का एमओयू करे, हमारे उस राज्य के बच्चे पांच तमिल गीत सीखें, सौ तमिल वाक्य देखें, उनके अल्फाबेट्स पहचानने का सीख लें, एक आध बार तमिल फिल्म फेस्टिवल उस राज्य में हो, कभी तमिल बच्चों के साथ खेलकूद का कार्यक्रम हो, इस राज्य के बच्चे तमिलनाडु में टूरिज्म के लिए जाएं। भारत के इतने राज्य हैं, एक राज्य दूसरे राज्य से, जिसको जो राज्य ठीक लगे, जैसे हरियाणा ने तेलंगाना के साथ किया है, गुजरात ने शायद छत्तीसगढ़ के साथ किया हुआ है, किसी ने बंगाल के साथ किया है, किसी ने आसाम के साथ किया है। इसको हम बल दें और भारत की ये जो रिचनेस है इसको हम नजरअंदाज न करें। एक बार उस कुछ चीजें सुनेंगे, जानेंगे तो हमें लगेगा अरे ये तो मैं, हम भी बोलते हैं लेकिन हमारी भाषा अलग है, ये हमारी बात बोलते हैं। Ek-Bharat Shresth Bharat कार्यक्रम को बल देना चाहिए, हमारे जैसे विविधता से भरे हुए देश में आवश्यक है। एक भीम और आधार, आप देखिए भारत सरकार ने डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर में जितना काम किया, इतने कम समय में और बहुत कम योजना है जो करीब करीब पचास हजार करोड़ रुपया जो लीकेजेज होता था, जो हकदार नहीं है उनके हाथ चला जाता था, वो सारा रुक गया। अगर राज्य भी टेक्नोलॉजी का उपयोग करें, आधार का उपयोग करें, जनधन अकाउंट का उपयोग करें, मोबाइल कनेक्टिविटी के माध्यम से इस व्यवस्थाओं को विकसित करें, राज्य के जीवन में हजार करोड़ पंद्रह सौ करोड़ रुपया बच जाना ये ना राज्य के लिए बहुत बड़ी ताकत हो जाती है। मैं आग्रह करता हूं कि हम इस पर बल दें और इसको, उसका फायदा उठाने की दिशा में हम लोग काम करें।
आपने देखा होगा कि कुछ चीज़ें हैं जिस पर हमने थोड़ा, मुझे लगता है कि सोचने की आवश्यकता है। मैं मोटा मोटा देख रहा था, एक जो सरकार ने निर्णय किया है डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड का, मुझे एक दिन रमन सिंह जी बता रहे थे कि डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड के कारण उनको इतना धन मिल रहा है कि उनके राज्य के सात डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं कि जहां शायद स्टेट से बजट नहीं देना पड़ेगा, इसी फंड से हमारे Development के काम हो जाएंगे। इसका मतलब कि जहां जहां पर मिनरल्स हैं वहां पर ये फंड से बहुत बड़ी ताकत मिली है। करीब करीब सात से दस हजार करोड़ रुपया तक ये अमाउंट तत्काल तो नजर आ रही है। उसी प्रकार से कैंपा फंड, कई वर्षों से कैंपा फंड अटका पड़ा था, पिछले पार्लियामेंट के अंदर कानून बनाया और करीब 42,000 करोड़ रुपीस कैंपा फंड का राज्यों को गया। कैंपा फंड अपने आप में एक बहुत बड़ा फंड है, खास करके एनवायरनमेंट और ग्रीनरी के लिए इसका उपयोग करना है। और तीसरा जो कंस्ट्रक्शन वर्कर्स हैं उसका जो वेलफेयर फंड है वह भी एक मोटा मोटा अंदाज है, करीब 25 से तीस हजार करोड़ रुपया राज्यों के पास उपलब्ध है। हर राज्य के पास अलग अलग प्रकार की योजनाएं बनी है, कुछ राज्यों में पैसे वैसे के वैसे पड़े हैं। मैं NITI Aayog से आग्रह करूंगा कि ऐसे कितने प्रकार के फंड हैं और इनका उपयोग करने के लिए उत्तम तीन चार आइडियाज हम निकाल सकते हैं क्या, राज्यों के साथ चर्चा करके और उनको हम एक एडवाइजरी के रूप में या गाइडलाइंस के रूप में दे सकते हैं क्या। अलग अलग राज्यों ने अलग अलग उपयोग किया है और ज़्यादातर क्या किया है, चैरिटी, पाँच रुपए में खाना देंगे, दस रुपए में खाना देंगे, ये कर देंगे। परमानेंट कोई काम करना चाहिए उस दिशा में हुआ नहीं है। हम सोचें शायद इस धन का उपयोग करते अपने राज्य में हम एक अच्छी व्यवस्था विकसित कर सकते हैं और उसके दिशा में हमने आज कुछ मुख्यमंत्री जी ने इस विषय को स्पर्श किया है। चुनाव एक साथ हो, जब मैं भोजन कर रहा था करीब करीब इसी विषय पर चर्चा हुई। हर एक का मत बना है, किसी भी दल के क्यों न हो, लगातार चुनावों में हमारी इतनी शक्ति जा रही है, सिक्योरिटी फोर्स उसमें लगे रहते हैं, चुनाव का खर्च बढ़ता चला जा रहा है। पांच साल में एक बार एक पूरा महीना दो महीना चुनाव के लिए समर्पित कर दें, लोकसभा के, विधानसभा के, फिर स्थानीय स्वराज के, सारा कारोबार एक महीने में पूरा हो जाए, सब अपना अपना काम करे, पाँच साल चले। इसके बिना हम इतने बड़े देश को, मैं समझता हूं कि हम काफी कठिन होगा। और देखिए, जब चीजें टुकड़े में देखते हैं तो हमें पता नहीं चलता, लेकिन एक बास्केट में देख करके इन चीजों को देखें तो हम कहाँ खड़े हैं। मैं आपके सामने कुछ चीजें रखना चाहता हूं, आप भी चौंक जाएंगे, क्या हम इतना भी नहीं सोचा कभी, इतना ही नहीं किया। क्या है हमारा फाइव ईयर प्लान का पीरियड कौन सा? तो 2012 से 2017। उसके बाद सरकार का कालखंड कौन सा था? तो 2009 से 2014। वो 12 से 17, शासन करता 9 से 14। फिर आया वित्त आयोग, फाइनेंस कमीशन, उसका समय था 2010-2015। उसके पांच साल अलग, उसके पांच साल अलग, उसके पांच साल अलग। फिर चौथा आया वेतन आयोग, 2006 से 2016, 10 साल का होता है। यानी इतना मिसमैच है, एक कमीशन एक निर्णय करेगा, उसके बाद दूसरा बैठेगा, उसका दोनों का मेल कभी बैठेगा ही नहीं। हमारे जैसे देश में इस प्रकार का मिसमैच वाली व्यवस्था है, ये हमारे किसी भी प्लानिंग के लिए काम नहीं आता है। कभी न कभी हमें इन सारे विषयों का एक ही टाइम फ्रेम में लाना पड़ेगा। जब तक हम चुनावों की प्रक्रिया को ठीक नहीं करते, बाकी कोई चीज ठीक नहीं होने वाली। और इसलिए देश को इतना बड़ा नुकसान हुआ है, इसके संबंध में हमने जरा गंभीरता से सोचना चाहिए और इसलिए मैं आग्रह करता हूं। इस बार फाइनेंशियल ईयर के संबंध में कई राज्यों ने भी अपने बजट को प्रीपोन किया है। भारत सरकार में ये विषय कोई हम लाए हैं, नया है, ऐसा नहीं है। चर्चाएं पहले हुई हैं, इसके लिए कमेटियां बनी हुई हैं, कमीशन बने उठे हैं, रिपोर्ट आए हुए हैं और सबने अपने प्रस्ताव रखे हैं। और ज़्यादातर प्रस्ताव तो ये है कि भारत जैसा देश जो कि कृषि प्रधान देश है, वहाँ एग्रीकल्चर इनकम के तुरंत बाद बजटिंग होना चाहिए। इसका मतलब उन्होंने सुझाव दिया है कि जनवरी टू दिसंबर हमारा फाइनेंशियल ईयर होना चाहिए। That will be the perfect financial year. Bharat जैसे एग्रो बेस्ड इकोनॉमी वाले देश के लिए बहुत आवश्यक है। अभी शुरुआत की है प्रीपोन करके, कम से कम समय पर करने की, लेकिन राज्य आगे आए, कृषि आधारित अर्थव्यवस्था को ध्यान में रखते हुए हमारे बजट की रचना कैसे कर सकते हैं, इस पर मैं चाहूंगा कि राज्य भी इनिशिएटिव लें, जरूर इस दिशा में काम होगा। हमने अनुभव किया है कि हम कानून तो बना देते हैं, मैं भारत सरकार में भी हैरान हूँ और राज्यों में भी मैंने अनुभव किया है। जब कानून बनाते हैं, हाउस में इतनी बहस होती है, हाउस में से हम विधायकों को बाहर निकालने तक की नौबत आ जाती है, बाय हुक और हुक को कानून भी पास कर दिए जाते हैं, लेकिन न रूल्स बनते हैं न नोटिफिकेशन होता है। तो लोकतंत्र कहाँ खड़ा रहा जी? संसद हो या विधान गृह हो, जो इतना बड़ा कानून पारित करे और फाइलों में पड़ा रहे। मैं देख रहा हूं 80 के कालखंड के कानून अभी तक नोटिफाई नहीं हुए हैं, रूल नहीं बने। आप एक बार अपने यहां मॉनिटर करवाइए कि पिछले 30 साल में कितने कानून बने, कितने रूल्स बने और कितने नोटिफाई हुए। चौंक जाएंगे आप आंकड़े देख करके। दूसरा, हम कानून तो बनाते जाते हैं, लेकिन पुराने कानूनों का बोझ हम बढ़ता चला जा रहा है। दुनिया के कई देश हैं जहां नियम है कि एक नया कानून बनाओगे तो साथ से साथ एक पुराना कानून रद्द करने का साथ साथ ले आओगे। हमारे देश में वो करने के दिन कब आएंगे मैं नहीं जानता हूं, लेकिन कम से कम एक बार आप तय कीजिए। अभी भारत सरकार ने करीब 1200 कानून खत्म किए हैं। आप भी अपने राज्यों में एक आध टीम बिठा करके कानून खत्म करके इन कानूनों का जो बोझ है इसकी चिंता कीजिए। मैं समझता हूं कि आवश्यक है। मनोहर जी ने काफ़ी विस्तार से न्याय व्यवस्था के तहत किस प्रकार से हमारी कठिनाइयां चल रही हैं, क्या NITI Aayog और राज्य मिलकर के ऐसे कौन से जजमेंट है जो पूर्णतया लॉ पॉइंट नहीं है, एग्जीक्यूटिव मैटर करते हैं, जिसकी जिम्मेवारी सरकार की है, चुने हुए जनप्रतिनिधियों की है, ब्यूरोक्रेसी की है, लेकिन निर्णय कहीं और हो गया है। एक बार लिस्टिंग तो कीजिए, पता तो चले, क्योंकि ऐसे ऐसी चीजें सामने आई है कि जिसमें देश चलाना बड़ा कठिन हो गया है। कोई कहता है समंदर के 500 मीटर कुछ मत करो, दूसरा कहता है तालाब के 500 मीटर कुछ मत करो, तीसरा कहता है रोड के दोनों तरफ 500 मीटर कुछ मत करो, चौथा कहता है जंगल में कुछ मत करो। इसका मतलब अब स्पेस में जाना है तब तक नया कानून आएगा, स्पेस में भी नहीं कर सकते। अगर ये स्थिति बनी तो क्या स्थिति होगी? एक बार हम लिस्टिंग करें, फिर संबंधित जो लोग होंगे ये ध्यान में लाएंगे कि कितने कॉन्ट्राडिक्शन हैं आपके निर्णयों में भी, कितने कॉन्ट्राडिक्शन हैं। सरकार में कॉन्ट्राडिक्शन होते हैं लेकिन बहुत कम होते हैं, क्योंकि हर एक को उसमें अपना ओपिनियन देना पड़ता है निर्णय के ऊपर। यहाँ जो निर्णय आता है वो एक वकील के दिमाग से क्या क्या चर्चा हुई इसके आधार पर होता है, और इसलिए बड़ा चिंता का विषय है। कहीं न कहीं तो हमें कोऑर्डिनेशन करना होगा और जो उत्तम है उसको लाने का प्रयास करना चाहिए। 2022, मैं दोबारा एक बार उल्लेख करता हूं, भारत की आज़ादी के 75 साल हैं।
जन सामान्य को प्रेरणा देने के लिए इससे बड़ी कोई चीज नहीं हो सकती। 2019 महात्मा गांधी के 150, स्वच्छता को लेकर के ये प्रेरणा का वर्ष है हमारे लिए, और 2022 आजादी के 75 साल। सामान्य मानवी को जोड़ना चाहिए। हर नागरिक कोई न कोई संकल्प करे कि 2022 तक हम ये करेंगे। आज हम लोग जो वैज्ञानिक लोग बैठते हैं तो कहते हैं भाई हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर में यूरिया का उत्पादन इतना बढ़, उपयोग इतना बढ़ गया है कि हमारी पूरी जमीन तबाह हो रही है, बचानी पड़ेगी जमीन। क्या 2022 तक हमारे देश के किसान संकल्प कर सकते हैं कि भाई आज मैं जितना मेरे खेत में यूरिया उपयोग करता हूं, मैं 10% कम करूंगा, 20% कम करूंगा, 25% कम करूंगा? ऐसी कौन सी चीजें हैं जिसके कारण हम देश को मदद कर सकते हैं, देश का लाभ कर सकते हैं? क्या हमारे विधान गृहों में 2 दिन का, 3 दिन का स्पेशल सत्र बुला करके नेक्स्ट 5 ईयर 2022 के लिए हमें क्या करना चाहिए चर्चा, कॉरपोरेशन चर्चा करे, नगर पालिका चर्चा करे, पंचायतें चर्चा करे, समाज चर्चा करे, एनजीओ चर्चा करे। एक, एक पूरे देश में मैं एक अनुभव बताता हूं। आज से 10 साल पहले मैं जापान गया था। ऐसी डिश भी अगर रखी है तो उस पर लिखा हुआ रहता था 2020 ओलंपिक टोक्यो, यानी रेलवे की टिकट लो तो उस पर भी लिखा है। आज से 10 साल पहले टोक्यो में 2020 में ओलंपिक होने वाला है, उसको उन्होंने एक नेशनल स्पिरिट में कन्वर्ट कर दिया और हर काम के साथ उन्होंने 2020 जोड़ दिया। क्या हम 2022 आजादी के लिए जा, जान देने वाले लोगों के का स्मरण करते हुए देश को हम यहां ले जाएंगे, हमारे गांव को यहां ले जाएंगे, हमारे परिवार इतना देश के लिए करेगा, मैं एक नागरिक के लिए देश के लिए इतना करूंगा। हमारा काम है हम नेतृत्व दें, और ये हमारी शक्ति नहीं, सिर्फ हमारे पूर्वजों को याद करें, महात्मा गांधी को याद करें, भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु को याद करें, देश के वीर बलिदानियों को याद करें, उस समय के दिनों को याद करें, हम प्रेरणा दे सकते हैं। मैं चाहता हूं कि मेरे देश के सभी मुख्यमंत्री अपने आप में देश को आगे बढ़ाना एक पूरी टीम की जिम्मेवारी है, और ये एक अवसर मिला है। ये अवसर सिर्फ बौद्धिक चर्चा का विषय न रहे, ये संकल्प का बनना चाहिए, संकल्प के साथ समर्पण का बनना चाहिए, और समर्पण के साथ 2022 के लक्ष्य प्राप्त करने का इरादा लेकर के हमने आगे बढ़ना चाहिए। मैं फिर एक बार आप सबका हृदय से आभार व्यक्त करता हूं और मैं आशा करता हूं कि देश को चाहे डिजिटल रिवॉल्यूशन की ओर आगे ले जाना हो, चाहे स्वच्छ भारत का मिशन चलाना हो, चाहे ट्रांसपेरेंसी लाने के इरादे हो, आधुनिक देश बनाने के हमारे प्रयास हो, इन सब में ये जो डॉक्यूमेंट तैयार हुआ है, ये जो ड्राफ्ट आपके पास आया है, उसको और रिफाइन करते हुए और अच्छे सुझावों के साथ, रोड मैप के साथ हम आगे बढ़े, इसी एक अपेक्षा के साथ फिर एक बार आप सबके उत्तम योगदान के लिए आप सबका मैं आभार व्यक्त करता हूं। धन्यवाद।